वे कौन-कौन से नेता हैं जिनको नरेंद्र मोदी ने चुनाव मैदान में उतारा था, लेकिन उन लोगों को करारी हार का सामना करना पड़ा। इसके अलावा सवाल ये भी है, narottammishra की हार आखिरकार क्यों हुई और narottammishra अब आगे पांच साल तक क्या कुछ करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं National Dastak। आप सबको पता है कि कल चार राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजे आए हैं, जिसमें मध्य प्रदेश भी शामिल है। मध्य प्रदेश में विधानसभा की कुल 230 सीटें हैं और पता चला जो चुनाव नतीजे आए, नतीजों के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी को जनता ने प्रचंड बहुमत देने का काम किया, लेकिन वहीं मध्य प्रदेश के गृह मंत्री और बीजेपी के विधायक narottammishra को करारी हार का सामना करना पड़ा है। खैर, अकेले मिश्रा जी नहीं हैं, बारह ऐसे विधायक मंत्री हैं जिन लोगों को अधिकतर कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशियों ने धूल चटाने का काम किया है। फहरिस्त लंबी है, मैं आपको एक एक करके नाम बता देता हूं कि कौन-कौन से मंत्रियों की हार इस विधानसभा के चुनाव में हुई है। देखिए, दतिया से narottammishra जो गृह मंत्री भी हैं, चुनाव लड़े थे, लेकिन उनको हार का सामना करना पड़ा है। इसके अलावा हरदा से कमल पटेल हार गए, बमोरी से महेंद्र सिंह सिसोदिया हार गए, बड़वानी से प्रेम सिंह पटेल को हार मिली है, अटेर से अरविंद सिंह भदौरिया को हार का मुंह देखना पड़ा है, बदनावर से राजवर्धन सिंह हार गए, बालाघाट से गौरी शंकर बिसेन हार गए, ग्वालियर ग्रामीण से भारत सिंह कुशवाहा हार गए, अमरपाटन से राम खिलावन पटेल को हार का सामना करना पड़ा, पारसवाड़ा से राम किशोर और नानो कांवरे हार गए, पोहरी से सुरेश धाकड़ को हार का मुंह देखना पड़ा है, खरगापुर से राहुल सिंह लोधी, शिवपुरी से यशोधरा राजे सिंधिया चुनाव ही नहीं, इन्होंने लड़ने का पहले ऐलान कर दिया था, चुनाव नहीं, चुनाव मैदान से इन्होंने खुद को आउट कर दिया था। और वहीं ओपीएस भदौरिया को पार्टी ने टिकट नहीं दिया था, यानी कि जो बारह मंत्री थे, बारह मंत्रियों को हार का सामना करना पड़ा था। कुल तैंतीस मंत्री थे और तैंतीस मंत्रियों में से बारह मंत्रियों को हार का सामना करना पड़ा। लेकिन बड़ा सवाल अब यही खड़ा होता है, आखिर narottammishra क्यों हारे? narottammishra तो बड़ी-बड़ी बातें क्या करते थे, दम भरा करते थे, विवादों में रहा करते थे, लेकिन जनता ने धूल चटा दिया। जनता ने एक तरफ से कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी को मतदान करने का काम किया। इंडिया टीवी इस पर एक आर्टिकल लिखता है, सीएम बनने का भरते थे दम, लेकिन अपनी विधायकी भी नहीं बचा पाए narottammishra, कांग्रेस उम्मीदवार ने इनको मात दी है। अब आगे देखिए, इंडिया टीवी आगे लिखता है, कांग्रेस के बड़े नेताओं में शामिल और नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह और जीतू पटवारी भी इस बार विधानसभा में नजर नहीं आएंगे। इसके साथ ही शिवराज सिंह की सरकार में गृह मंत्री और बीजेपी के फायर ब्रांड नेता narottammishra भी चुनाव हार गए हैं। बता दें कि मिश्रा को उनके समर्थक अगला सीएम बताते थे। वह खुद भी कई बार सीएम बनने की इच्छा जाहिर कर चुके थे, लेकिन इस बार ऐसा मौका आता उससे पहले ही वे चुनाव हार गए। और वहीं देखिए, दतिया विधानसभा सीट से उन्हें कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार भारती राजेंद्र ने मात दी है। भारती को जहां 88,977 वोट मिले तो मिश्रा को केवल 81,235 वोट ही मिल सके और इस तरह से वह 7,742 वोटों से चुनाव हार गए हैं। और यही मिश्रा जी हैं जो देखते थे कि आज दीपिका पादुकोण किस रंग की बिकनी पहन रही है, किस रंग के कपड़े पहनती है, कपड़ों के भीतर क्या है, बिकनी है या नहीं है, मिश्रा जी देखते थे। क्योंकि जब मूवी आई थी, आप सबको पता है किस तरीके से इन्होंने पूरा विवाद खड़ा किया था कि दीपिका पादुकोण भगवा रंग की बिकनी पहन रही है, भगवे का अपमान कर रही है। और जनता ने कहा कि मिश्रा जी चिंता मत कीजिए, वक्त आने दीजिए और आपको चुनाव में हम लोग जीतने नहीं देंगे। लेकिन वहीं देखिए दम भर रहे हैं। न्यूज़ 24 का एक ट्वीट है, हार स्वीकार लेकिन मैं फिर लौट कर आऊंगा, दतिया से अपनी हार के बाद बोले मध्य प्रदेश के गृह मंत्री narottammishra। और वहीं राजेश साहू लिखते हैं, narottammishra मध्य प्रदेश के केशव प्रसाद मौर्य बने हैं, दतिया सीट से चुनाव हार गए हैं। और प्रियांशु कुशवाहा का जो ट्वीट है, ये काफी हास्यास्पद ट्वीट है। दतिया में हेमा मालिनी को नचवाने वाला सेंसर बोर्ड का छर्रा हार गया है। दोबारा से मैं पढ़ देता हूं क्या लिखा प्रियांशु ने, दतिया में हेमा मालिनी को नचवाने वाला सेंसर बोर्ड का छर्रा हार गया है, narottammishra को हार की मुबारकबाद। वहीं डॉक्टर मिराज हुसैन लिखते हैं, आज की सबसे अच्छी खबर है, मध्य प्रदेश के गृह मंत्री narottammishra का चुनाव हार जाना है। इस व्यक्ति ने मंत्री रहते सिर्फ लोगों की आह बटोरी है। ईश्वर ने आज इसके रावण रूपी घमंड को आज चकनाचूर कर दिया है। और अब आप इस तस्वीर को देखिए, narottammishra को यही लगता था ये बागेश्वर धाम वाले बाबा के पास जाएंगे, धीरेन्द्र शास्त्री के पास जाएंगे और जाकर के चरणों में गिर जाएंगे। जो बागेश्वर धाम का बाबा है वो किसी कुर्सी, टेबल, खाट पर बैठेगा खड़ाऊ पहन करके, और ये जो है कि ज़मीन पर बैठेंगे और आशीर्वाद लेंगे और चुनाव में जनता इनको पसंद करेगी। लेकिन जनता ने एक सिरे से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को नकार दिया है और 12 मंत्री ऐसे हैं जो चुनाव हार गए हैं, क्योंकि खबरें आ रही थी कि जो है कि लगातार narottammishra पीछे चल रहे थे। वही न्यूज़ 24 ने ट्वीट किया है, मध्य प्रदेश में शिवराज सरकार के 12 मंत्रियों की हार, दतिया से narottammishra, अमरपाटन से रामखेलावन पटेल हारे, हरदा से कमल पटेल और बालाघाट से गौरीशंकर बिसेन को भी हार नसीब हुई है। यानी कुल मिला जुला करके यही है कि बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक हार का सामना जो है कि narottammishra को करना पड़ा है। और वहीं देखिए श्वेता राय लिखती हैं, ये लोकतंत्र है सर, मध्य प्रदेश की जनता ने मुख्यमंत्री पर प्यार लुटाया है, लेकिन जिन मंत्रियों का काम रास नहीं आया उनको उखाड़ फेंक दिया है। narottammishra की हार बहुत कुछ कहती है, 12 मंत्रियों की हार से नए चेहरों को मौका मिलेगा। लेकिन अब मैं आपको एक बड़ी बात बताने जा रहा हूं। जब नतीजे आ गए, तीन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी ने प्रचंड जीत हासिल कर ली, तो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कैमरे के सामने आते हैं, बीजेपी हेडक्वार्टर पहुंचते हैं, तकरीबन शाम के छः साढ़े छः बज रहे होंगे। लेकिन नरेंद्र मोदी ने एक बार भी वसुंधरा राजे का नाम नहीं लिया, नरेंद्र मोदी ने एक बार भी शिवराज सिंह चौहान का नाम नहीं लिया, नरेंद्र मोदी ने एक, एक बार भी रमन सिंह का नाम नहीं लिया। आप सोचिए कि नरेंद्र मोदी किस तरीके से नाराज हैं, या नरेंद्र मोदी को शिवराज सिंह चौहान पर भरोसा ही नहीं था, सिंधिया पर भरोसा ही नहीं था, भरोसा तो खुद के चेहरे पर था। नरेंद्र मोदी की गारंटी नहीं, मोदी ही गारंटी है। सबसे बड़ी बात ये देखी गई और जनता ने नरेंद्र मोदी के नाम पर मतदान किया। लेकिन नरेंद्र मोदी मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे। लेकिन नरेंद्र मोदी का जादू लगातार चल रहा है और तमाम लोग अब कह रहे हैं कि एससी, एसटी, ओबीसी के लोगों को ही मुख्यमंत्री बनाया जाए, किसी अगड़ी जात से आने वाले व्यक्ति को, ठाकुर ब्राह्मण को मुख्यमंत्री ना बनाया जाए, वसुंधरा राजे को मुख्यमंत्री ना बनाया जाए। किरोड़ी लाल मीणा बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री की रेस में राजस्थान से वे हैं और बीजेपी उन्हें मुख्यमंत्री बना सकती है। यानी नरेंद्र मोदी को पता है कि अगर भारत में राजनीति करनी है, देश में राजनीति करनी है, सत्ता पर कब्जा करना है, तो आपके पास एक ही चारा बचा है, आप बहुजनों की बात कीजिए, आप दलितों की बात कीजिए, आप पिछड़ों की बात कीजिए, आप आदिवासियों की बातचीत कीजिए, तभी जाकर के कुछ भला हो पाएगा। और कांग्रेस पार्टी अलग ही अहंकार में चूर है। कांग्रेस पार्टी को यही लगता था कि मुसलमानों के खिलाफ कांग्रेस पार्टी जाएगी तो कांग्रेस पार्टी का भला हो जाएगा। आपके मन में सवाल होगा, मैं कैसे कह रहा हूं कि कांग्रेस पार्टी मुसलमानों के खिलाफ है। राहुल गांधी कहते हैं ना कि जातिगत जनगणना पूरे देश में होनी चाहिए, लेकिन सवाल तब पैदा होता है कि राहुल गांधी जी किसकी जातिगत जनगणना होनी चाहिए? हिंदुओं की होनी चाहिए, मुसलमानों की होनी चाहिए या सबकी होनी चाहिए? क्या दो फीसदी या चार फीसदी मुसलमान मध्य प्रदेश में हैं? आपने दो मुसलमानों को, सिर्फ दो मुसलमानों को चुनाव मैदान में क्यों उतारा था? जवाब देंगे आप? आपके दरअसल दिमाग में, जहन में सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय है ही नहीं। भारतीय जनता पार्टी कम से कम मौका तो देती है दलितों को, पिछड़ों को, आदिवासियों को चुनाव तो लड़ाती है। आप लोग क्यों नहीं लड़ाते? है कोई जवाब आपके पास? कितने दलित को लड़ाया गया चुनाव मध्य प्रदेश में? लिस्ट देंगे आप? सीडब्ल्यूसी जो कांग्रेस वर्किंग कमेटी है उसमें कितने दलित आदिवासी, कितने पिछड़े हैं, कोई बताएगा? जिसे गांव की भाषा में दगा हुआ कारतूस बोलते हैं, उन लोगों को सीडब्ल्यूसी में शामिल किया गया है। एक कड़वा है, लेकिन सच यही है कि वे लोग चुनाव लड़ते हार जाते हैं। आप बताइए, मैं एक नाम लेता हूं सिर्फ, रणदीप सिंह सुरजेवाला, अब तक उन्होंने कितना चुनाव जीता है? जवाब देंगे कितना चुनाव जीता है? और जब चुनाव हारे थे तो गैप कितना था हार और जीत का? पता कर लीजिएगा, पता चल जाएगा। लेकिन जो योग्य व्यक्ति होता है उसके लिए कोई बात ही नहीं होती। तो लब्बुल यही है कि भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी ने नस पकड़ लिया है। जनता का जो नब्ज है उसको लगातार टटोलते रहते हैं। जनता क्या चाहती है, जनता किन मुद्दों पर वोट करेगी, और नरेंद्र मोदी वही करते हैं। इसीलिए जनता लगातार नरेंद्र मोदी के पक्ष में मतदान कर रही है, बीजेपी के पक्ष में मतदान कर रही है। और बीजेपी मतलब नरेंद्र मोदी और नरेंद्र मोदी मतलब बीजेपी। कमल का फूल मतलब नरेंद्र मोदी और नरेंद्र मोदी मतलब कमल का फूल, और कोई दूसरा तीसरा नेता नहीं है। और ये जीत नरेंद्र मोदी की जीत है और ये हार जो है narottammishra किस तरीके से दम भरते थे मुख्यमंत्री बनने का कि मैं मुख्यमंत्री बनूंगा, मेरा सपना है, और नरेंद्र मोदी की इसीलिए पूरे देश में जय जयकार हो रही है। लेकिन वही बहुजन समाज के तमाम लोग हैं जो लगातार ईवीएम पर सवाल खड़े कर रहे हैं कि ईवीएम को हैक किया गया, तभी भारतीय जनता पार्टी तीन राज्यों में सरकार बनाने में सफल हो पाई है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।